हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको रेसिपी दूंगी नमकीन जवे बनाने की। इसको वैसे Sewai upma भी कहते हैं। इसके लिए मैंने लिया है दो से ढाई कटोरी। ढाई कटोरी मैंने इसमें सेवई ले ली हैं। ये रोस्टेड सेवई हैं, मतलब रोस्टेड जवे हैं। आप बैम्बिनो के भी ले सकते हैं, जो बिना रोस्ट किए हुए होते हैं, रोस्ट किए हुए वाले भी ले सकते हैं, लेकिन एक बार उन्हें फिर से थोड़ा सा हल्का सा घी में फ्राई कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। और कटोरी या गिलास जिसका भी मेज़रमेंट लें, बस एक मेज़रमेंट लें, जिस कटोरी से आप सेवई निकालें उसी से आपको पानी भी रखना है आगे। तो ये परफेक्ट तरीका होता है इसको बनाने का, जिससे कि ये खिली खिली बनती है। इसलिए मैंने ले लिया है ये ढाई कटोरी। मैं इसी कटोरी से पानी भी नापूंगी बाद में, इसलिए मैंने ढाई कटोरी ले लिया है। अब मैंने इसमें इसके तड़के के लिए ले लिया है प्याज, टमाटर, दो से तीन प्याज हैं, दो टम, डेढ़ टमाटर हैं, चार पांच ग्रीन चिली और ये दो से तीन आलू हैं। और थोड़ी सी मैं इसमें ग्रीन मटर भी ले लूँगी बाद में। हाँ, मैंने थोड़ा सा घी ले लिया है और इसे मैं रोस्ट कर लूँगी। वैसे तो ये रोस्ट है ही, बस इसे थोड़ा सा चला लूँगी जिससे कि इसके स्वाद में थोड़ा सा चेंज हो जाता है, ये और भी अच्छी हो जाती है थोड़ी सी। एक मिनट के लिए मैं इसे फ्राई कर लूँगी घी में। अब मैं इसे निकाल लूँगी और उसी सेम कढ़ाई में मैं डाल दूँगी सरसों का तेल। आप तेल कोई भी डाल सकते हैं। इसमें डाल दिया मैंने थोड़ा सा जीरा। जीरा भुन जाएगा तो मैं इसमें डाल दूँगी हरी मिर्च जो मैंने काट के रखी हैं चार से पाँच। और उसके बाद में डाल दूँगी मैं टमाटर, ये प्याज, सॉरी ये दो से तीन प्याज हैं। आप प्याज जितना ज़्यादा डालना चाहें उतना ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन दो से तीन प्याज इनफ होता है। सब्ज़ियाँ आप इसमें कोई सी भी ले सकते हैं, गाजर, मटर, गोभी, जो आप डालना चाहें वो डाल सकते हैं। अब मैंने इसमें डाल दिया है प्याज, थोड़ी सी भुन गई है, मतलब थोड़ी सी ब्राउन हो गई है, तो मैंने इसमें डाल दिए हैं आलू, क्योंकि आलू के साथ भी अभी प्याज भुनेगा। अब मैं इसे अच्छी तरह से फ्राई करूँगी आलू को इसमें, जब तक कि हल्का पक नहीं जाएगा। अब मैंने इसमें थोड़े से मटर भी डाल दिए हैं और मैं इसे ढक्कन लगा के अब थोड़ी देर के लिए रख दूँगी, जैसे कि थोड़ा गल जाएंगे। बीच बीच में चलाते रहेंगे इन्हें। अभी आलू गला नहीं है, मैंने इसे चेक कर लिया है। फिर मैं इसे पाँच मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। अब आलू थोड़ा सा गल गया है तो अब मैं इसमें मसाले मिला दूँगी।
इसमें डाल दिया मैंने टमाटर, ये एक से डेढ़ टमाटर हैं। आप टमाटर अपनी इच्छा के अनुसार डाल सकते हैं, डेढ़ डालें, दो डालें। मैंने डाल दिया इसमें धनिया पाउडर एक से डेढ़ चम्मच, आधा चम्मच के करीबन मैंने इसमें डाल दिया हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया लाल मिर्च पाउडर और नमक में डाल दिया स्वाद के अनुसार। मेरा ये सेंधा नमक है तो ये आपको ज़्यादा लगेगा, आप अपने हिसाब से नमक एडजस्ट कर कर सकते हैं। अब मैं इसमें थोड़ी सी डाल दूँगी कश्मीरी मिर्च, क्योंकि मुझे ये थोड़ी सी मिर्च हल्की लग रही थी, मतलब रंग अच्छा नहीं लग रहा था मुझे थोड़ा सा इसका, क्योंकि टमाटर हरे नहीं, टमाटर लाल नहीं है तो इससे इसका रंग थोड़ा दब गया था। तो मैंने अब इसमें डाल दिए एक चम्मच के करीबन या आधी चम्मच के करीबन कश्मीरी मिर्च। हम इसे ढक के पका लूँगी दो मिनट। अब मैं इसमें पानी डालूँगी। उस कटोरी से मैंने जिस कटोरी से लिया है नाप लेना है इसकी, जो हमने डेढ़ कटोरी मतलब ढाई कटोरी लिया है तो एक कटोरी सेवई पे डेढ़ कटोरी पानी रखना है हमें। तो दो दो कटोरी सेवई के लिए तीन कटोरी और आधे कटोरी और जो मैंने सेवई ली है उसके लिए एक कटोरी, तो टोटल ये तीन कटोरी पानी मैंने इसमें डाल दिया है। डेढ़ डेढ़ तीन और एक चार, चार कटोरी पानी, सॉरी चार कटोरी मैंने इसमें पानी डाल दिया है। मतलब आप जितनी सेवई है उसके हिसाब से दुगना पानी रखेंगे उसमें, मतलब एक कटोरी सेवई है तो डेढ़ कटोरी पानी रखना है, दो कटोरी सेवई है तो तीन कटोरी इसमें पानी रखना है, ढाई कटोरी है तो मैंने इसमें चार कटोरी पानी रखा। अब पानी उबल गया है अच्छी तरह से, तो मैं ये सेवई इसमें डाल दूँगी। बस पानी का मेज़रमेंट आप इसी तरह से रखना कि जिस कटोरे से आप सेवई निकालें उसी कटोरे से उसमें पानी डालना, पानी उसमें दुगना पड़ेगा। अब मैंने इसमें सेवई डाल दी, इसे चला दिया थोड़ी देर। अब इसे थोड़ा पकने के लिए रख दूँगी मैं। अब ये इसमें हल्का सा एक चम्मच मैं इसमें सेजवान सॉस का मिला दूँगी, जिसके जिससे कि इसमें स्वाद आ जाएगा। लोग इस और इसमें आप अगर आप चाहते हैं तो इस समय आप टमाटो केचप भी मिला सकते हैं, लेकिन टमाटो केचप आप बाद में मिलाएं तो ज़्यादा। बस अब ये इसका पानी सूख गया है तो मैं इसे ढक के रख दूँगी। बस अब इसमें पानी बहुत हल्का है, अब इसे मैं ढक के दस मिनट के लिए रख दूँगी रेस्ट पे, तो ये बन के तैयार हो जाएगा। अब मैं इसे खोलूँगी और हल्के हाथ से चला लूँगी। ये बन के तैयार हो गया है। अब आप इसे गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। इसे नाश्ते में खाएं, लंच में खाएं, डिनर में खाएं, बहुत अच्छा लगता है ये खाने में और हेल्दी भी होता है इसमें, क्योंकि बहुत सारी सब्जियां पड़ी होती हैं तो ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अगर आपको मेरे चैनल मतलब सॉरी मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि मेरे जो भी मैं रेसिपी आपको दूँ उसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you.